हमारे साथ केंद्री मंत्री थावर्चन गहलोत उनसे बातचीत करते हैं सुष्मा जी के जाना कितना खालीपन होगा आप लोगों के लिए देखो सुष्मा जी का अकस्मात देहांत होना राच्ट्र और अंतरवाच्ट्री इस्तरी बड़ी क्षती है और इस शती की भरपाई तो असंभव है फिर भी उनका जीवन जो प्रेरना दाई रहा उस पर चल करके इसकी भरपाई करने का प्रयास हो सकता है वो प्रखर राच्ट्र भक्त प्रखर वक्ता देश की एकता अखनता के लिए सर्वस्व नुचावर करने का जीवन उन्होंने जीवन जीवन त्यागी तपश्वी और सर्व व्यापी और सर्व हितेशी था उनका जीवन प्रेरना दाई था उन्होंने एक प्रेरना दाई कदम उठाया जो आज के युग में कोई भी ने उठाता है उनका स्वास्त खराब है ये महसूस करके उन्होंने ये सोचा कि मैं जनप्रतिनी दित्व का दाईत और संसदी प्रणाली का दाईत भी ठीक से नहीं निभा पाऊंगी इसलिए उन्होंने चुनावी राजनिती से अपने आपको दूर कर लिया जबकि आज के युग में हर कोई चुनावी राजनिती से अंतिमक्षण तक जूड़ा रहना चाहता है ये उनके जीवन का प्रेरना दाई और एतिहासिक निर्णे निश्य दूरूप से हम सब लोग झाल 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 झाल